नावगर पुलिस्टेशन ने चार लोगों को गिरों को गिरफतार किया है जो कि आटो रिक्षा चुरा कर बेचते थे इनके पास से 14 आटो रिक्षा बरामत की गई है नावगर पुलिस्टेशन के PSI गनेश के नेदृत में एक टीम का गठन किया गया और इस टीम के गठन करने के बाद इन सभी आरोपियों को ट्रैक किया गया उन्हें गिरफतार कर 16 दिसंबर को नावगर पुलिस्टेशन ने पूश्टाच के लिए बुलाया पुश्टाच के दौरान उन सभी ने कबूला की डुम्बे वली कल्या नावगर और ऐसे तमाम जगाओं पर जा करके वो रिक्षा चोरी किया करते थे जिसमें 14 रिक्षा पुलिस्टेशने के आरोप थे इन पर और आखिरकार पुलिस्टेशने इने गिरफतार किया रिक्षा जब भी की गई है अहाम आपको बताते कि इस पूरे मामलात को लेके पुलिस उपतायूग परिमान सेवेन के परशान कदम ने क्या कुछ जानकारी दी है और ये कैसा रहा पुरा ट्रैप कि नवगर पुलिस्टेशन में एक सियार नमबर रिजिस्टर था सिक्स फोर सिक्स ऑब्लिक इक्कीस यह एक्टो रिक्षा चोरी का मामला दज्ज था इसमें हमने दो आरोपियों को पहले हिरासत मिलिया था एज वो टेक्निकल अनलिसिस के बेस पे इनके इन्फोरमेशन चे इंट्रोगेशन किया तो हमने यह पाया कि यह दो जो रिक्षा चोर है यह रिक्षा पहले गंए रिक्षा कर के बोड़ेंटीफाय करते थे और इसके बाद यह रिक्षा electronic circuit के माध्यम से वो clear करके start करके लेके जा देते हैं जो दो संशित हमने पकड़े थे उन में से एक एटो रिक्षा चालक था और दूसरा सूरक चालक चालक था ऐसी प्राथमिक जानकरी हमको मिली थी फिर हमने पूरा इनका interrogation किया फिर उनके साथ और दो लोगों को हमने receiver के तरुप से आरिस्ट किया विटोटल 14 रिक्षा हमने इसमें investigation में इनसे बरामत की है इनका modus ये था कि ये पूरे पहले दिन आके रेकी करते थे और ये रिक्षा का पूरा process उनको पता था कि कैसे उसको start करना है किस रास्ते से लेकर जाना ये सब इनकी उनको पता था तो इस माध्यम से वो लाग लाग देड़े लाग की रिक्षा हो आठ दस पंदरा हजार में ऐसे बेच कि ये गिरो काम कर दो था इसे चार लोगों को ह सब्सक्राइब ने बहुत बड़ी शुक काम ने दिये कि अच्छा detection किया है